Hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. आज के video में मैं आपको समझाने वाला हूं कि चश्मा हटाने के Latest Laser Operation 2024 में कौन से कौन से अवेलेबल हैं। देखिए, मैंने आपको ये समझाया हुआ है कि अगर आप आंखों का चश्मा हटवाना चाहते हैं तो मेनली आज की डेट में दो categories के operations हैं। तो एक तो लेजर वाले हैं जो हमने आज डिस्कस करने हैं, और एक मैंने आपको पहले बताया हुआ है कि हम चश्मा आंख में लेंस डाल के भी हटा सकते हैं। लेंस में हमारे पास बेसिकली दो ऑप्शंस होते हैं, ICL का एंड RLE का। लेकिन आज के video में हम लेजर वाले ऑप्शंस को डिस्कस करने वाले हैं। अब देखिए, लेजर अलग-अलग तरह के लेजर्स हैं, लेकिन प्राइमरीली लेजर वाले जो operations हैं उनको हम दो categories में फर्दर डिवाइड कर सकते हैं। एक है फ्लैप वाले ऑप्शंस, जिसमें आंख में फ्लैप बनाया जाएगा, जैसे Contoura इसमें आता है, Contoura लेसिक इस कैटेगरी का ऑपरेशन है। और दूसरी कैटेगरी है जिसमें फ्लैप नहीं बनाया जाता, फ्लैपलेस कैटेगरी। इसमें आपके बेसिकली दो तरह के operations हैं। एक आपका SiLK वाला ऑपरेशन है जो आजकल सबसे ज्यादा पॉपुलर है और फेवरेट हो गया है, और एक थोड़े पुराने वाले ऑपरेशन जैसे एपी Contoura करके होता था, जिसको कुछ लोग स्ट्रीमलाइट भी कहते हैं। और एपी Contoura का जैसा एक और ऑपरेशन अब श्विन नाम की कंपनी ने लॉन्च कर दिया है, SmartSurf करके। तो बेसिकली ये कुछ categories होती हैं चश्मा हटाने के ऑपरेशन के लिए। अब देखिए, हमें ये समझना है कि ये जो सारे चश्मा हटाने के ऑपरेशन हैं ये आंखों के इस हिस्से पर करा जाता है, जिसको हम आंख का शीशा कहते हैं, काली पुतली कहते हैं या cornea कहते हैं। और सारे laser operations का एक बेसिक प्रिंसिपल सेम होता है चश्मा हटाने का, कि हम पुतली को घिसते हैं और इसको पतला करते हैं, इसका टिश्यू को थोड़ा सा हटाते हैं और नंबर को ठीक कर देते हैं। तो एक बेसिक सिंपल तरीका समझने का है कि अगर मैंने लेजर डाल के 15 माइक्रॉन का टिश्यू हटाया तो एक नंबर मेरा ठीक हो जाता है। तो बहुत सिंपल सी कैलकुलेशन है कि 15 माइक्रॉन का cornea को घिसो या टिश्यू को हटाओ और एक नंबर पेशेंट का ठीक कर दो। तो इसके हिसाब से हम लोग कैलकुलेशन करके आपके चश्मे का नंबर हटा देते हैं।
अब क्वेश्चन ये आता है कि इन सब ऑपरेशंस में से बेस्ट ऑपरेशन कौन सा रहता है और कौन सा ऑपरेशन हमें चुनना चाहिए। देखिए, आजकल फ्लैप वाले ऑपरेशंस हम लोग ज़्यादा नहीं करना चाहते। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये फ्लैप चीज़ क्या होती है। देखिए, जो Contoura वाला ऑपरेशन होता है, जैसे मैं आपको ये video भी दिखाऊं, Contoura operation में जो हम लेज़र काली पुतली पर डालते हैं वो डायरेक्टली नहीं डालते। सबसे पहले पुतली में एक पतली सी परत को काट कर उठाया जाता है, जिसको हम लोग फ्लैप कहते हैं। फिर आंख में लेज़र को डाला जाता है, ये लेज़र चश्मे का नंबर ठीक करता है और फिर इस फ्लैप को आंख पर वापस रख दिया जाता है। और सिंपल तरीके से समझाता हूं, मान लीजिए ये किताब जो है ये काली पुतली या cornea है और इस पर मुझे Contoura वाला ऑपरेशन करना है, Contoura लेसिक वाला ऑपरेशन करना है, फ्लैप वाला। तो मैं लेज़र को डायरेक्टली पुतली पर नहीं डाल रहा। सबसे पहले इस पुतली पर एक पतला सा परत को उठाऊंगा, जिसको हम लोग फ्लैप कहते हैं। फिर लेज़र को डाला जाएगा जो चश्मे का नंबर हटाएगा और फिर इस फ्लैप को वापस रख दिया जाएगा। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि Contoura लेसिक खराब ऑपरेशन है। पिछले सात आठ सालों से ज़्यादातर पेशेंट्स के तो Contoura operation ही हो रहे हैं, बट Contoura में एक छोटी सी प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम है वो ये फ्लैप जो हम बना देते हैं। तो क्या होता है, जब Contoura operation हम करते हैं तो 99.9% लोगों में तो कुछ नहीं होता। एक बार ये ऑपरेशन कराया, पूरी लाइफ आप एंजॉय करो बिना किसी टेंशन के। बट कभी कभार इक्का दुक्का पेशेंट में हमें एक प्रॉब्लम मिल जाती है जिसको हम कहते हैं फ्लैप डिसलोकेशन। इसका मतलब ये होता है कि कभी आंख में जोर से चोट लग गई, किसी का पंच लग गया, बॉल लग गया, बहुत जोर से खुजला लिया, मल लिया, रगड़ लिया, किसी की उंगली लग गई, फेस डाउन डाइव कर लिया। ऐसी सिचुएशन में ये जो हम फ्लैप बनाते हैं पुतली पर, ये अपनी जगह से हिल जाता है, चोट की वजह से अपनी जगह से वो हट जाता है। तो हट गया तो नज़र खराब हो जाती है। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आपको हॉस्पिटल में आके ये ठीक हो जाता है। लेकिन जब इसको ठीक करते हैं तो पंद्रह बीस दिन नज़र जो है वो धुंधली रहती है, उसके बाद नज़र दोबारा साफ होती है। तो ये जो एक छोटी सी टेंशन थी कि फ्लैप पर चोट लग जाए तो फ्लैप हिल सकता है Contoura में, ये टेंशन SiLK में खत्म हो गई है, क्योंकि SiLK operation जो है ये बिल्कुल एक फ्लैप लेस ऑपरेशन है। इसमें किसी भी तरह का फ्लैप नहीं बनाया जाता, तो पेशेंट को ये जो फ्लैप वाली टेंशन है ये नहीं होती। अब क्वेश्चन ये आता है कि फ्लैपलेस में तो दो तरह के ऑपरेशंस आते हैं। एक मैंने बताया एपी Contoura ऑपरेशन जो सबसे पॉपुलर है ऑल ओवर द वर्ल्ड. अब एक श्विंट ने भी इसको एक तरह से सिमिलर सा procedure बना के लॉन्च कर दिया, और एक SiLK ऑपरेशन बताया। तो इन दोनों में अब क्या डिफरेंस है और इन दोनों में से कौन सा चुनना है? तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ये एपी Contoura वाला ऑपरेशन कैसे होता है। देखिए, एपी Contoura ऑपरेशन में इसको देखने में और सुनने में एपी Contoura वाला ऑपरेशन सबसे सिंपल लगता है और सुनने में भी सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि एपी Contoura ऑपरेशन में कुछ नहीं करना, सिर्फ पुतली पर डायरेक्ट लाइट को या लेजर को डाल देना है। तो एपी Contoura ऑपरेशन का मैं आपको video दिखाता हूं। इसमें आप देख सकते हैं कि हम आंखों के ऊपर कुछ नहीं कर रहे, ना कोई इस पे दर्द होता है, ना कोई इंजेक्शन लगता है, ना कोई टांका लगता है, ना कोई ब्लेड होता है, ना कोई कट होता है, ना कोई फ्लैप होता है, ना कोई पट्टी होती है, ना कोई हॉस्पिटलाइजेशन होती है। लेज़र को डायरेक्टली आंख पर डाल दिया जाता है। इनफैक्ट इस ऑपरेशन को हम लोग टच लेस ऑपरेशन भी कहते हैं, क्योंकि कुछ करना ही नहीं है, बस पेशेंट को लिटाया और ऊपर से आंख में लाइट डाल दी। और SiLK ऑपरेशन जो है उसमें हम लोग क्या करते हैं कि लेजर पुतली पर जाता है और अंदर ही अंदर एक पतले से लेंटिक्यूल को बना देता है और उसको हम साइड से पकड़ के खींच के निकाल लेते हैं। तो अगर हम ऐसे समझे, video को देखें और जो मैंने आपको बताया उसके हिसाब से समझे, तो इस तरह से तो एपी Contoura वाला ऑपरेशन सबसे बढ़िया लगता है कि भैया कुछ करना ही नहीं है, सिर्फ आंख में लाइट डाला और चश्मा हट गया। लेकिन एपी Contoura ऑपरेशन फिर भी सबसे लीस्ट पॉपुलर है, सबसे कम लोगों का हम लोग ये एपी Contoura या SmartSurf ऑपरेशन करना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि इस ऑपरेशन की कुछ लिमिटेशंस हैं। क्या लिमिटेशन है? सबसे पहली लिमिटेशन है कि ऑपरेशन के बाद तीन चार दिन तक आंखों में दर्द और पानी बनता है। तो तीन चार दिन तक पेशेंट थोड़ा सा तकलीफ में रहता है क्योंकि उससे आंख से पानी निकलता रहता है और आंख में दर्द बनता रहता है। नजर को पूरी तरह से साफ होके सेट होने में एक महीना लग जाता है। और साथ ही साथ इन ऑपरेशन में एक छोटी सी प्रॉब्लम और होती है जिसको कहते हैं कॉर्नियल हेज। दैट मीन्स अगर ज्यादा नंबर इस ऑपरेशन से हटाओगे तो cornea के ऊपर थोड़ी सी सफेदी पड़ सकती है, या कभी-कभी हम देखते हैं छोटे नंबर्स भी हटाए उनमें भी cornea में थोड़ा बहुत सफेदी आ जाती है। तो एपी Contoura ऑपरेशन जो है एक तरह से हमारी लास्ट चॉइस होती है कि जब कोई और ऑपरेशन काम नहीं कर रहा तो हम ये एपी Contoura वाला ऑपरेशन प्लान कर लेते हैं। और एक और लिमिटेशन है इस ऑपरेशन की कि इस ऑपरेशन में सिर्फ पाँच नंबर तक का चश्मा हम लोग हटा सकते हैं, क्योंकि पाँच के ऊपर जब चश्मा हटाया जाता है तो ये हेज और ज़्यादा बनती है और पेशेंट को और ज़्यादा तकलीफ होती है। तो पाँच के नीचे ऐसी कोई बहुत ज़्यादा हेज नहीं बनती, थोड़ा बहुत दवाइयाँ डाल के इसको हम लोग मैनेज कर लेते हैं। तो जो SiLK ऑपरेशन है ये बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स है। इसका मतलब क्या है कि SiLK ऑपरेशन में फ्लैपलेस का तो एडवांटेज आ ही गया कि आपको चोट वोट लग गया तो कोई फ्लैप वगैरह नहीं हिलने वाला, तो SiLK Contoura से तो बेटर हो ही गया, सिंपली because Contoura में फ्लैप है, SiLK में फ्लैपलेस नहीं है और दोनों में नज़र बिल्कुल सेम आती है। प्लस SiLK में ये वाली प्रॉब्लम्स भी नहीं है जो एपी Contoura में आती है। तो SiLK में आज ऑपरेशन करा, कल से दिखना शुरू, परसों से अपने काम पे लग जाओ, ना किसी तरह की पेन एंड वाटरिंग है, ना एक डेढ़ महीना लगता है नज़र को साफ होने में, ना कोई कॉर्नियल हेज है, ना कोई नंबर की लिमिटेशन है। तो आज की डेट में जब हम चश्मा हटाना चाहते हैं तो हमारी फर्स्ट प्रेफरेंस फ्लैपलेस कैटेगरी में SiLK होती है। अगर हमें लग रहा है कि SiLK में बात नहीं बन रही तो हम Contoura करना चाहते हैं, और हमें लग रहा है कि Contoura में बात नहीं बन रही फिर हम एपी Contoura या SmartSurf procedure को चूज कर सकते हैं। और अगर इन सब में बात नहीं बन रही फिर हम शिफ्ट हो जाते हैं ICL या RLE procedures पर। तो ये थोड़ा सा आज की डेट में पेशेंट को पता होना चाहिए जो चश्मा हटाने के लिए आ रहा है कि कौन सी कौन सी categories अवेलेबल है और कैसे चूज करना है अपने लिए सबसे बेस्ट और सेफ procedure. तब तक के लिए आपके मन में और कोई भी डाउट हो तो मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you very much and I will be back soon.